नमस्कार दोस्तों एक डिसमील में चार रूम कितने बड़े बड़े होंगे इस सवाल किया हुआ है देख लिजे पूरा विडियो को देखे एक डिसमील दोस्तों एक दिसमील एक डिसमील बड़ाबर आप सब जानते हैं चार सो पैंटिस दिसमलोच्छे वर्ग फीत होता है अब इतना बड़ा यदि हम बनाते हैं पलाठ है आपका इतना बड़ा और रूम चार रूम बनाते हैं ये देख लिजे ये दूसरा रूम और ये तिसरा चाउंथा दोस्तों इस तरह से यदि आप बनाते हैं पहला दूसरा तिसरा ये चाउंथा रूम ये होता है ग्यारा गुडे दस यानि कि ग्यारा फीत लंबाई ये लंबाई है दोस्तों ग्यारा फीत लंबाई और दस फीत शवडाई इस तरह से ये सभी इसी तरह है ये तीनो रूम ग्यारा दस ग्यारा या कब ग्यारा दस लिखें ये भी है वही ग्यारा दस का और ये कम हो जाता है दोस्तों ये तो ग्यारा है लेकिन ये इसकी चवडाई शाड़े नाव यानि कि ग्यारा गुड़े नाव दसम लोग पांच इस तरह से इतना बड़ा बड़ा होगा जहां साटे जी है भूमी का वहां के लिए ये सवाल पूछे है तो देख लेगे अब इसका छेत्रफल हम लोग निकालते हैं 435 जसम लोग 6 वर्ग फिट होना चाहिए ये ग्यारा गुड़े 10 कीजिए बराबर 110 वर्ग फिट हुगा अब 110 गुड़े 3 कर दिजी तीन रूम बराबर है तो ये 330 वर्ग फिट हुगा और एक रूम 11 गुड़े 9 दसम लोग 5 यानि 11 फिट लंबाई और 9 फिट चवड़ाई है दोस्तों 9 दसम लोग 5 इस तरह से ये अब इसका 11 गुड़े 9 दसम लोग 5 बराबर गुड़ा करके देख लिए एक सो चार दसम लोग 5 वर्ग फिट हुगा अब इस दोनों को जोड़ लिजे दोस्तों 330 और 104 दसम लोग 5 इस तरह से ते 5 4 3 4 दोस्तों इस तरह से एक फिट का कमी हो रहा है इस तरह से इतना बड़ा बन सकता है यदि चार लोग बनाते हैं तो यह सवाल क्या गया था यह जहां साथ जी है भूमी वहा के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब केजिए विडियो को शेर केजिए धन्यवाद